Hello everyone, welcome to JRFAdda. मैं अदिति आप सभी लोगों के लिए लेके आई हूँ आज एक ऐसा सेशन जो UGC NET examination दिसंबर एस्पिरेंट्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना हुआ है। अब आप सभी लोग अच्छे से जानते हो कि ऑल दो हम लोग चाहते थे कि ugc net का ये री नेट एग्जामिनेशन के ऊपर हमें एक फेयर चांस मिले, हम लोगों को पता चलना चाहिए कि अगर एग्जाम कैंसिल हुआ था तो उसके बेसिस क्या थे। जब सीबीआई की एक इन्वेस्टिगेशन की गई और जो भी हमारे पास में रिपोर्ट आई उसमें बोला गया पेपर लीक नहीं हुआ और उस वजह से एग्जामिनेशन जो है जब कैंसिल होना ही नहीं चाहिए था फिर भी कैंसिल हुआ। बट ये सारी चीज़ों को खारिज करते हुए सुप्रीम कोर्ट का भी फाइनल डिसीजन भी आ गया कि फाइनली जो है वो आपका ugc net examination का री एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। बड़ी अजीब सी कहानी है, नीट वाले मांग मांग के रह गए कि भाई हमको री एग्जामिनेशन दो, उनको दिया नहीं, हमको नहीं चाहिए था तो हमको री एग्जामिनेशन दे दिया गया है। बट एनी which ways अभी जो चीज़ें हम लोग कंट्रोल नहीं कर सकते हैं उसका तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं। अब देखो सिनेरियो ऐसा है कि आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताने आई हूँ कि अगस्त में हम लोगों का वो एग्जाम होना है जो जून के अंदर होना था। तो अगर मैं कुल मिला के बात करूँ तो हमारे पास में पूरा का पूरा सिनेरियो, पूरी पूरी जो साइकिल होती है ugc net examination की, वो डिस्टर्ब होने के चांसेस हो जाते हैं। तो उसी के ऊपर आज चर्चा करूंगी। चलिए आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप लोग पहली बार मुझे देख रहे हैं तो paper 1 और पेपर 2 कंप्यूटर साइंस लेकर ugc NET examination category में मैं आप लोगों के लिए वीडियोस बनाती आ रही हूँ। अदिति शर्मा नाम है और मेरा जो भी वेरिड एक्सपीरियंस रहा है, चाहे वो गवर्नमेंट का हो चाहे वो नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस का रहा हो, वो सारा क्यूमुलेट करके लेके आती हूँ। I like to teach, I opt this as my first choice because I want to contribute to the learning system of India. और वही एंथम, वही थीम के साथ, एस्पायरिंग टू इंस्पायर थीम के साथ मैं आपके लिए यूट्यूब पे आते हैं। अगर आप लोगों ने पिछले 2 साल में JRFAdda से कुछ भी सीखा है तो आपको अच्छे से पता होगा कि यहाँ पर वीडियो मेकिंग का सिर्फ एक मोटिव नहीं है कि हमने वीडियो डाल दिया यूट्यूब पे या बच्चे को बता दिया कोर्स के बारे में। It is much more than that. और बस इसी थीम के साथ अगर इस लर्निंग सिस्टम पे अगर आप जेन्युइनली चाहते हो कि आपकी पर्सनैलिटी चेंज आपको महसूस हो, इंप्रूवमेंट अपने अंदर, तो ज़रूर एक बार वो सब्सक्राइब का बटन दबा के देखिएगा, ट्रस्ट करके देखिएगा। फिलहाल आगे चलते हैं। अगर आप लोग अभी तक JRFAdda application पे नहीं आए हो तो आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। आपके लिए जो भी यूट्यूब क्लासेस होती है उसकी फ्री पीडीएफ्स, आपका एवरी मंडे एंड थर्सडे एक लाइव टेस्ट होता है फ्री ऑफ कॉस्ट। हर 14 दिन के अंदर आप लोगों के पास में एक काउंसलिंग सेशन आता है और टॉपिक वाइज आपको क्विज मिलता है। ठीक है, अगर आप लोग ये सारी चीजें करना चाहते हो तो आप लोग JRFAdda application पे आ सकते हो। और जितने भी हमारे स्टूडेंट जो दिसंबर वाले एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं ugc NET examination इस दिसंबर paper 1 प्लस पेपर 2 के लिए, तो आपके पास में पूरा अच्छा खासा समय है। आप अपना पूरा टाइम ले सकते हो, एनालाइज कर सकते हो, वीडियोस को आराम से देखो जाके यूट्यूब के ऊपर। इवन अब तो मैंने जो अपना फर्स्ट पेड सेशन है वो भी आप लोगों के लिए फ्री में यूट्यूब पे अपलोड किया है, ताकि बच्चे को फील आए कि भाई पेड सेशन में क्या डिफरेंस होता है, क्या अलग होता है। तो वो सब चीज़ें आप लोगों के लिए जो है वो दिसंबर वाले एग्जामिनेशन का पूरा का पूरा कोर्स लेके हम लोग आए हैं।
आपके पास में पूरी 10 साल के previous year papers, crash course, test series, interview guidance programme, क्योंकि अभी पीएचडी एंट्रेंस भी इसी से होगा, topic wise quiz, study planner के साथ क्या पढ़ाया जाएगा वो तो स्केड्यूल मिलता ही है, आपको कब क्या रिवाइज करना है वो भी स्टडी प्लानर आपको दिसंबर बैच के लिए देके जा रहे हैं। पूरी की पूरी सब्जेक्ट्स लिस्ट आपके सामने है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं। तो आपके पास में paper 1 के साथ साथ computer science, English, geography, history, commerce, sociology, education, environmental science, public administration, political science, management, law, psychology, यानी कुल मिला के 11 सब्जेक्ट्स इंक्लूडिंग paper 1, 12 सब्जेक्ट्स आपके पास में JRFAdda application पर इस वक्त अवेलेबल हैं। अब अगर मैं बात करूं तो देखो हमारे पास में कुल मिला के कितना समय बच गया है। आपका ये अगस्त का महीना चल रहा है, अगस्त और सितंबर को जो है वो आप निकाल दीजिए। सितंबर के जो एक वीक है, स्टार्टिंग का एक वीक है, उसमें आप लोगों के एग्जाम चलने वाले हैं फोर्थ ऑफ सितंबर के अंदर। अगर मैं फोर्थ ऑफ सितंबर की बात करूं तो फोर्थ ऑफ सितंबर के बाद में हमारे पास में बच जाता है अक्टूबर नवंबर का समय। अक्टूबर और नवंबर का समय हमारे पास में अभी बचा हुआ है। तो अगर मैं बात करूं तो आपके पास में सिर्फ और सिर्फ ये 2 महीने का समय है जो बचा हुआ है, और इस 2 महीने के समय के अंदर आप लोगों को जो है वो ये सोचा जा रहा है कि क्या दिसंबर का एग्जामिनेशन टाइम पर हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। अब मैं आपको जैसे कॉइन के 2 पहलू होते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही समझाती हूँ। अगर हम लोग इस समय nta की पोजीशन देखें तो nta या सुप्रीम कोर्ट का जो भी सपोर्ट के बाद में भी nta जो हो गया है, आप लोग अगर देखो तो nta इस वक्त ऐसी पोजीशन पे है कि वो कुछ भी करवा सकता है। और ऐसा नहीं है कि 2 या 3 महीने के अंदर आपके लिए nta ने पेपर नहीं करवाया है। अगर आपको 2023 का भी रिसेंट का ही सिनेरियो है, अगर आप इसमें नोटिस करो तो आपका एक एग्जामिनेशन फरवरी मार्च में करवाया गया और उसके तुरंत बाद आपका जो एग्जामिनेशन है वो आपका जून और जुलाई में करवा दिया गया। तो मार्च, अप्रैल और मई वही टाइम था जो टाइम अभी आपके पास में बचा हुआ है। तो अगर आप लोगों के दिमाग में ये है कि क्या दिसंबर वाला एग्जामिनेशन भी डिले होगा, तो देखो मैं यहाँ पर आपको ये बोल सकती हूँ कि 70 टू 80% मेरे ओपिनियन ये है कि 70 टू 80% एग्जामिनेशन Postpone नहीं होगा और nta जो है अपनी साइकिल को मेंटेन करने के लिए कैसे भी दिसंबर में पेपर करवा देगा। सितंबर के अंदर अंदर रिजल्ट्स निकाल के न्यू एप्लीकेंट्स को वो अवेलेबल करवा देगा फॉर्म्स, और वो बिल्कुल करवा देगा क्योंकि सबको पता है कि साइकिल तो फिक्स है। एक यहाँ पर चांस ये भी है, एक पहलू ये भी है कि मैम ये जो एग्जामिनेशन है ये Postpone हो जाए। जब अगर आपका दिसंबर का एग्जामिनेशन Postpone हो जाता है तो आपका जनवरी या फरवरी मैक्सिमम यही टाइम है जब आपका एग्जामिनेशन थोड़ा आगे डिले हो सकता है। इससे ज्यादा आगे डिले नहीं होगा, ये गारंटी है 100%, क्योंकि यार इसके बाद डिले हो गया तो फिर अगला जून 2025 का भी डिले होगा, अगला जून 2025 का डिले होगा तो जून 2000 अभी दिसंबर 2025 का भी डिले होगा। यानी जो साइकिल है ये कास्केडिंग रूप में चलती रहेगी और लूप पे लूप, लूप पे लूप, डिले पे डिले, डिले पे डिले चलता रहेगा।
इसीलिए मैंने कहा कि ये 20% क्या उससे भी कम चांसेस हैं कि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन है वो nta Postpone करना चाहेगा। अगर सिनेरियो ठीक नहीं रहते हैं, चीज़ें ठीक नहीं रहती है, तब तो देखो आप लोगों का एग्जामिनेशन मैक्सिमम जनवरी फरवरी तक खिंचेगा, नहीं तो मेरा ऐसा मानना है कि आपका जो एग्जामिनेशन है उसके वेरी वेरी हाई चांसेस कि वो दिसंबर के अंदर ही nta कंडक्ट करवा देगा। वो एकदम कुछ भी करके आपको दिसंबर में पेपर करवा देगा। 2023 में 3 बार पेपर हुआ है एक साल के अंदर। तो अगर साइकिल को मेंटेन करने की बात आती है तो मुझे ऐसा लगता है there is very less chances कि आपका एग्जामिनेशन Postpone होगा। अब ये सारी कहानी, ये सारे डिस्कशन मैं कर क्यों रही हूँ? अभी आपने रिसेंट में देखा जो भी सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया उसके तुरंत बाद रात को ही सिटीज आप लोगों के अलॉट हो गई 21, 22, 23 वाले बच्चों के लिए, है ना। जो nta इस वक्त करने की कोशिश कर रहा है वो अपनी इमेज सुधारने की कोशिश कर रहा है। आप नोटिस करना बहुत ही ज्यादा, अ, जो उनके स्टेप्स हैं, जो उनके डिसीजंस आ रहे हैं वो बहुत ज्यादा ऐसे वे में आ रहे हैं कि हम हमारी इमेज सुधार लेते हैं या जो हमने सारा रायता फैलाया उसको समेट लेते हैं। तो इस वजह से nta के बहुत कम चांसेस है कि वो दिसंबर का पेपर आगे बढ़ाएगा। और दिसंबर के लिए अगर मैं कंपटीशन की बात करूं तो अगर जून में 11 लाख आए हैं ना, तो दिसंबर के अंदर आप 15 लाख एक्सपेक्ट करना, because UGC NET examination is a famous examination now. जिसको नहीं पता था ugc के बारे में अभी उसको भी ugc के बारे में पता है। और इस वक्त जितना भी, क्योंकि मैं कॉलेज से भी डायरेक्टली कॉन्टेक्ट के अंदर हूँ, तो जितने बच्चों को अवेयरनेस है, है ना, जयपुर जैसे शहर के अंदर जहाँ पर ugc की कोई कोचिंग नहीं होती थी, आज के टाइम पे जयपुर के लोकल कॉलेजेस के अंदर भी इतनी अवेयरनेस हो गई है ugc के लिए कि वहाँ पे भी इंटीग्रेटेड प्रोग्राम सभी चलने लग गए हैं। मास्टर्स के दौरान इवन मेरे पास में ऑफलाइन के बैच के अंदर अंडर ग्रेजुएट्स बच्चे आ रहे हैं, अपने फाइनल अंडर ग्रेजुएशन के अंदर बीए फाइनल ईयर के बच्चे आ रहे हैं, क्योंकि उन्हें मास्टर्स के साथ ही ugc निकालना है। तो दिनों दिन कंपटीशन इस लेवल पे जा रहा है, मतलब मास एग्जामिनेशन धीरे धीरे ये बन जा रहा है, जो कि एक अच्छी बात भी है। तो अगर मैं बात करूं तो आप लोगों के लिए अब ज्यादा समय बचा नहीं है। तो अगर आप लोगों ने ऐसे सोचा था कि मुझे दिसंबर वाला एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करना है, तो it is a very very good opportunity for you all कि आप अभी से उसकी तैयारी करो। आप अगर रीनेट दे रहे हो तो भी, अगर आप रीनेट नहीं भी दे रहे हो तो भी, मैं आपको ये कहूंगी अब डिले करने का समय नहीं है, डिले बिल्कुल भी नहीं करना है। ugc NET examination दिसंबर 2024 अगर आपका टारगेट है, आपको jrf करना है, तो आपको अभी से तैयारी करनी होगी। और इसीलिए मैंने साफ-साफ आप लोगों को बताया भी था कि अपन ने सुपर 100 बैच बनाया है और ये पहला बैच ऑलरेडी चल भी रहा है। ऑलरेडी बच्चों ने इसमें एनरोल कर लिया है, बच्चे इसमें पढ़ना स्टार्ट कर दिए। 100 से ज़्यादा ही हुए थे क्योंकि लास्ट टाइम पे बच्चों ने बोला कि मैम हमको भी एंट्री दे दीजिए। तो इसके अंदर हैशटैग आप लोगों को पता है ना, एस हंड्रेड अपन ने थीम चला रखी है। तो ये पहला बैच ऑलरेडी बन चुका है। अगर आप इसके सेकंड बैच में पार्टिसिपेशन लेना चाहते हो तो मैं आज से आप सब बच्चों के लिए फिर से जो है वो हैशटैग एस हंड्रेड थीम पर चलने जा रही हूँ, जो कि आपका सेकेंड अलॉटमेंट होने वाला है। अगर आप इस बैच में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो आप JRFAdda एप्लीकेशन पे जाके या सपोर्ट नंबर पे कॉल करके paper 1 plus paper 1 plus paper 2 वाले थीम पर जा सकते हो। जो भी आपकी इच्छा हो, आप केवल paper 1 लेना चाहते हो या paper 1 के साथ पेपर 2 लेना चाहते हो, वो आपका डिसीजन है। कब लेना है, नहीं लेना है, कितने में लेना है, वो सब आपका डिसीजन है। आप अडल्ट हो, आप समझते हो कि मैं यहाँ पर आपको कंटेंट के बारे में बताने आई हूँ, वो सब आपके बारे में है। बस ये अनाउंसमेंट या अवेयरनेस करने आई हूँ कि आपके लिए ये सेकंड अलॉटमेंट स्टार्ट हो गया है, जिसका स्टार्टिंग हम लोग जो है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त से करने वाले हैं। स्टार्टिंग के 5 दिन का एनालिसिस मैं करूंगी और एनालिसिस करने के बाद में मुझे समझ में आ जाएगा कि और क्या एडिशनल चीज़ें हैं जो दिसंबर में हम लोग दे सकते हैं। तो पुराने वाले बैच और इस वाले बैच को फिर फाइनली इंटीग्रेट कर दिया जाएगा। बट अभी के लिए ट्वेंटी फिफ्थ से कुछ नए थीम के साथ में आ रहे हैं। अगर आप इस अलॉटमेंट नंबर 2 में आना चाहते हो, इस बैच का पार्टिसिपेशन लेना चाहते हो, JRFAdda के उन एक्चुअल ऑनेस्ट सिलेक्शन के साथ में आना चाहते हो, क्योंकि मैंने जैसा कहा मैं दिखाऊं, मैं 500 की जगह 1500 भी दिखा सकती हूँ, कौन सा आप जाके चेक करने वाले हो। और इसी तरीके से बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी चलती हैं। बट जैसे मैंने कहा 500 ही jrf दिए तो इस बार 1000 का ही टारगेट लेके जा रही हूँ, पर जेन्युइन 1000 नाम के नाम बताऊंगी आपको। तो अगर आप इस थीम के साथ, इस ऑनेस्टी और डेडिकेशन और पैशन के साथ में आगे बढ़ना चाहते हो, if you really want to feel कि कैसे एक एक दिन का नॉलेज गेन आपका पर्सनालिटी चेंज कर सकता है, तब आप लोगों के पास में ये बैच का एंट्री है। और ये जो एंट्री है ये मैंने जैसे कहा 25 अगस्त के बाद इसे भी मैं बंद कर दूंगी और ये आप लोगों के लिए आज से स्टार्ट होने जा रही है। और यहाँ से जब स्टार्ट हम कोई भी बैच करते हैं तो हम एक डिस्काउंट ऑफर के साथ में करते हैं। तो आप सभी लोगों के लिए इस थीम के साथ, क्योंकि अभी हमारा इंडिपेंडेंस डे भी आने वाला है, तो इस थीम के साथ में इंडिपेंडेंस डे के अंदर मैं आप सभी लोगों के लिए I N D two zero code दे के जा रही हूँ। ये जो कोड है I N D two zero, ये रिप्रेजेंट करता है इंडिया और 20 रिप्रेजेंट करता है आपका 20% ऑफ। ठीक है जी, मैंने इन बैच को भी ये स्टार्टिंग के अंदर यही ऑफर दिया था, इस बैच को भी यही ऑफर दे रही हूँ। तो अगर आप 20% डिस्काउंट के साथ में हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं JRFAdda का कोर्स। आपके पास में पूरा का पूरा हेल्पलाइन नंबर, सपोर्ट नंबर, जिसको कॉल करना है, जो वीडियोस देखने हैं, सब एनालाइज कर लो। पर जहां तक मेरा मोटिव था इस वीडियो को बनाने का कि आपका दिसंबर वाले एग्जामिनेशन के पोस्टपोन आने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि यूजुअली अभी जब बच्चे पढ़ रहे हैं ना दिसंबर के लिए, उन सबका मेरे पास यही मैसेजेस आ रहा था। तो इसलिए मैंने ये वीडियो के थ्रू आपको समझाया कि सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन या nta के डिसीजन या nta का वर्क एथिक देख के इतना तो समझ में आ रहा है कि ये लोग सब रायता फैलाए हुए चीज़ों को समेट रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि दिसंबर को ये पोस्टपोन करेंगे। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, कमेंट करके बताइएगा, कोर्स में ऑलरेडी एनरोल हो तो भी बताना कि कैसा लग रहा है, क्या आपको फील आ रहा है पढ़ाई करने में। और अगर आप आना चाहते हो तो भी मैं आपको बता देती हूँ कि कोड आपके पास में है, 20% डिस्काउंट के साथ आप ज्वाइन कर सकते हो। बाकी रात को 9 बजे अगले 7 दिनों के लिए आपके लिए जो है वो रीनेट एग्जामिनेशन का मैं बैक बेंचर्स बैच लेके आई हूँ। ज्वाइन आप कर सकते हो रात को 9 बजे लाइव paper 1 के लिए और 7 बजे पेपर 2 कंप्यूटर साइंस के लिए। Thank you so much.